हापी नवरात्रे टू आल माई फ्रेंड्स नवरात्र आ गया है इसलिए आज आपके साथ में शेयर करने जा रहे हो केले वाली मालपुई की रेसिपी यह तो टेस्टी है ही और साथ में बहुत ही हेल्थी है क्यूंकि हमें इस वक्त खास अपनी हेल्थ का ध्यान रखना होता ह है अप इस नवरात्ज साथ समिंपिकली फास्त में भी कर सकते हैं रिवक्त रहे बहुत ही सब्सक्राइब जाता है तो शुरू करते हैं पटा पट क्ली मालपुई की रिसीपी अगर यह मालपुई की रखने है तो पलिख लयक्तन स्थापूत किजेगा और मेरी चैनल को सब्सक्राइब किये हुए कहीं मत चाहिएगा और साथ इसाथ नोटिफिकेशन मेल को प्रेस कर लिए क्योंकि इसे से मिलेंगे मेरे नएने वीडियो की नोटिफिकेशन केले वाले माल पुए बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहां पे दो पक्यों केले ले लिए हैं और अब मैं इसे शिलके इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दोंगी और यहां पे मैं मिक्स करने के लिए हैं ब्लेंडर का यूज कर रही हूं आप हाथ पे भी से माश कर सकते हैं और अब मैं इसमें एक कटोरी के करीब यहां पे गिहूं का आठा एड़ कर लेती हूं और इसके बाद यहां पे हम एड़ करेंगे दो चमज सुजी और इसके बाद यहां पे मैं एड़ करने वाली हूं यहां पे दो से तीन चमज के करीब चीनी आप किसमें सब्सक्राइब अघ्रओंदस चीनी की चीनी अइसारे सब्सक्राइब करने के बाद हम इसे अच्छी थरह से एक इस पून की हैव से फेट लेते हैं इन सब सारी चीजों को फेटने के बाद हमारा अभी बैटर बहुत थीक लग रहा है तो इसे में दूद की हैंप से स्मूथ बना लेती हूं तो दूद हम यहां पर मैंने दूद एक बड़ी कप से यहां पर बैटर को स्मूथ है नहीं करने जल्षो do करने बैटर को बल्कुल स्मूथ करना और बहुत है पतला भी नहीं करना है बस हमारा जो बैटर है बहुत ही स्मूथ हैं सॉप्ठ हो बन की तयार हो जाए और इसे जादा से जादा अच्छी तरह से से शेटना है ताकि हमारा जो मालपूः है बिल्कुल सॉप्ट और स्पंजी बनके निकले और इस तरीके से थोड़ा थोड़ा से दूट आड़ करते हुए आप देख सकते हैं हमें अपने मालपूः के बैटर को रेडी कर लेना है और इसे पांच मिनट तक मैंने यहां पे अच्छी तरह से फेटा है आप इस तरह से फेट ले क्योंकि कम फेटने से मालपूः जो है अगर आप सॉफ्ट मालपूः बनाना चाहते हैं तो इसे बहुत अच्छी तरीके से पेटे इसमें कंजूसी बिल्कुल भीना करें तक रिवन पांच मिनट तक अच्छी तरह फेटने के बाद मेरे मालपूः की बैटर बन के बिल्कुल तयार है और वह भी बिल्कुल पॉ आप यहां पर उपनी पसंदते की कौई भी ड्री flour योज कर सकते हैं यह भी बिल्कुल आपकी च्वैसपर पेडिपेंड करता है यहां पर मैंने दो ही यहां पी धान अटपि युज ती पार मैंने इसी अच्छी तरह से फेट लिया है और इस तरही किसे मिक्स करने के बार अब हम चलते हैं इसे फ्राइ करने के प्रॉसेस में यहां पर मैं एक फ्राइप एंड गैस पे चढ़ा लिया है और इसमें एड़ कर लिया है ठेशारा कुकिंग ओए और तेल हमारा गरम हुआ है कि यहां पर मैंने एक पींच बैटर को मैं चेक कर लेती हूं डालके आप देख सकते हैं तेल हमारा करम हो गया है और अब मैं इसमें अपने एक बड़े से स्पून की हैल से इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा करते हूए एक एक चमच भरते हूए मैं यहां पी छोटी-छोटी तरीके से शेफ में अपने माल पुए को डाल देती हूं तेल में इस जाना राम पूह है हम जैसे स्टार्टिंग में ओल्मे ओल खरी कमितिम हम इस वगत अपने घास के करेंगी हम राके लेकिन शेच्वारा कर लेंगे अगर हम इसे कंटिन्यू अच्छी तरह से यह सब़ाइए तो यह अंधर सर्चित प्रति ब़न जाे गावारिका रह से इसे ऑफसी जो फ्राय टॉक्टी फ्राय करनेगे तक पांच मिनुट वेद्ट यह घहर इसी फ्राय करने एक नतरे मिनुट लगा कीज़िए सिदन बीज अजिट फ्राय करके इसे अची तरह से फ्राइब करते हुए हम प्लेट आउट कर लेते हैं यह देख सकते हैं इसके कलर बहुत अच्य आ गए और यह अंदर से बहुत ही अच्छी तरह से पख चुका है यह उपर से भी काफी कृस्पी दिख रहा है और तम इसे आपको तोड़ की भी दिखा देती हूं आप देख सकते हैं इसमें केले और कंडेस्ट मिल्क एड़ होने के कारण ही कितने क्रमिश हो गये हैं यह उपर से जितने आपको कृस्पी लगेंगे अंदर से उतने ही बनाएंगे अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक का बटन जरूर ट्रस कीजेगा और साथ ही साथ मेरे चैनल को जरूर सब्स्राइब कीजिए और इसे जादा से जादा शेयर कीजिए तो मिलते हैं ऐसे ही एक नई दना रात्रे स्पेशल रे बीसे प्सक्राइब